अच्छा, मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो के बाद तुम्हारे विद्यालय में कोई बदलाव आया?
हाँ, आया है।
क्या बदलाव आया?
दीदी जी पढ़ाने के लिए आया है।
क्या तुम लोग इससे खुश हो?
हाँ, खुश है। जो पहले दिक्कत आता था वो कम हो गया।
कुछ दिनों पूर्व में देवघर जिला अंतर्गत प्राथमिक विद्यालय हरिजन कॉलोनी Madhupur पर एक वीडियो शूट किया था, जहां गत 2 सालों से 125 गरीब दलित बच्चों का भविष्य अंधकार में दिख रहा था, क्योंकि इनके पठन पाठन सहित विद्यालय के तमाम प्रशासनिक कार्यों का दायित्व निर्वहन हेतु एकमात्र शिक्षक सुरेश चंद्र मेहरा के कंधों पर था, जिससे बच्चों को समुचित ज्ञान नहीं मिल पा रहा था। तुम्हारे स्कूल में कितने शिक्षक हैं?
एक।
तो क्या तुम लोग वो सही से पढ़ा पाते हैं?
जी नहीं।
तो शिक्षक की कमी से तुम लोग को क्या क्या समस्याओं का सामना करना पड़ता है?
मास्टर कभी उस स्कूल चला जाता है, कभी वहाँ पर जाता है, हम लोग ठीक से पढ़ पाते नहीं।
मैंने उक्त वीडियो को संबंधित प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी को दिखाते हुए इस संबंध में उनका एक इंटरव्यू भी किया।
हाँ, आपने एक स्कूल के संबंध में बताया था कि वहाँ शिक्षक की कमी है, तो वहाँ पर एक शिक्षिका का प्रतिनियोजन कर दिया गया है।
फलस्वरूप मेरे इस कार्य की वजह से कुछ ही दिनों बाद पूरे जिलों में शिक्षक की कमी रहने के बावजूद भी वो कम से कम एक शिक्षक को देने को मजबूर हुए, जिससे वहाँ के बच्चों व ग्रामीणों में हर्ष है। मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो के बाद आपके स्कूल में कोई बदलाव आया?
बदलाव आया है, एक टीचर आया है और वो हम लोग को अच्छा पढ़ाता है।
क्या तुम लोग इससे खुश हो?
हाँ, यहाँ बहुत खुश है।
हाँ सर, बहुत बदलाव आए। हम लोग साल भर में बोल के रखे थे तो कोई सुनाई नहीं हुआ। आप जो दिए तो बहुत बदलाव आए। एक ठो टीचर आया है, अच्छा से पढ़ाई कर रहे, हम लोग खुश हैं।
प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी के द्वारा मुझे यहाँ पर प्रतिनियोजन किया गया। मैं दिनांक 19 अक्टूबर को यहाँ पर मैं अपना योगदान दी। यहाँ आने के बाद मुझे मालूम हुआ कि यहाँ बहुत दिनों से एक शिक्षक विद्यालय चला रहे थे। मुझे भी इस पर बहुत खुशी है कि मैं यहाँ आने के बाद इस विद्यालय का सेवा कर सका।
हालांकि भारत में शिक्षा के अधिकार के तहत बच्चों और शिक्षक की औसत 30:1 है, जिसके अनुसार 112 बच्चों पर 4 शिक्षकों की आवश्यकता है। इसलिए मेरा यह मुहिम, मेरा यह प्रयास तब तक जारी रहेगा जब तक इस विद्यालय में 4 शिक्षक नहीं आ जाते। मैं Mukesh Rajak, झारखंड के देवघर जिला का इंडिया अनहर्ड के लिए।